आए फिरी से आपका सुवागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक्रेगर में मनोविकार सेक्स रोग संमोहन तथा व्यस्तनमुगी तग्यों महाराष्ट में आकुला में प्रैट्टिस करता हूँ काफी बच्चे लोग 17-18 साल के बच्चे हमारे पास में आते रहते हैं काउंसिलिंग के लिए आते रहते हैं या उनके माबाव उनको लेके आते हैं और उनके दिमाग में काफी सारे सवाल रहते हैं सेक्स के बारे में और सबसे एक एहम सवाल जो रहता है वो है कि क्या शादी गर से बाहर रहते हैं higher education की लिए उनका education जो है वो लंबा चलते रहता है 25 साल 32 साल तक education चलते रहता है इस नहीं है तो मापाप के साफ में ए फैंबिल्इ को pasta इमोशनल सपोर्ड उनको बाहर से ज्यादा मिलता है उनके दोस्तों के साथ में ज्यादा मिलता है दोस्तों के साथ में ज्यादा समय बिताते रहते हैं लोग अभी लेट मैरेश करते हैं पहले ऐसा था कि वह इस अठरा उनीस साल 20 साल होगे तो उसके पहली शादियां हो जाती वह हर्मूज जो है वह तो बाहर उबल उबल के आते हैं फिर लोग बोलते क्या मैं रह सकता हूं लिवीं इसकते हैं इसे कभी सारे सवाल आते हैं परेंट्स को पूचा क्या आपके बच्चों को हमने शेक्स के लिए पर्मीशन देना हैं परेंट्स बिल्कुल नहीं बोलेंगे, ऐसा संभव नहीं है अच्छा दोस्कोर ने पूछा क्या मैंने सेक्स करना चाहिए शादी के वरे दोस्स हसेंगे बोले तू अभी भी भरजिन है अभी तुने सेक्स नहीं किया ऐसा दोल बोलेंगे पेरेंट बोलते हैं कि हमारे बच्चे ऐसे नहीं है वो ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे हमारा उनके उपर पुरा विश्वास है मगर जब बहुत ही कुछ तभी बन फुड जाता है एबोर्टों की बात आती है तब उनकी आखें खुल जाती है किया Israeli है इसा कैसा नहीं वहां से लोग लेते हैं उनका knowledge नहीं से मिलता है उनको government के government कोई program चालुगी उसमें ऐसी चोड़ी बाते रहे थी कि जो बच्चों को पहले से मालूम है इस ज़्यादा मालूम है बच्चों को फिर लोग कहां से मालूमात कर लेते हैं लोग friends के इसले नजएर से इसमें सूलीशन क्या है इसमें करना चाहिए उनको शरीज चुपने बैढने जाता है शरी तो बोलता मतलब शारीक दूश्ट्री से वो बहुत एक दूश्टी के करीब आजा थे हरे पेरेंट को ऐसा लगता है कि यह प्राब्लिम मेरे घर में नहीं आएगा यह तो बाजी वाले के घर में होंगा मगर बच्चा क्या करेंगा बच्चा तो वो ही करेंगा जो दुनिया में हो रहा है अठ्रा साल के बच्चे होने के बाद में उसको ऐसा लगता है कि अभी मैं तो मेजर हो गया भी मैं वोटिंग कर सकता हूं भी तुम्हें कुछ भी कर सकता हूं पेरेंट्स का यह काम है कि बच्चों को पास में लेके बैठना, उनको सेक्स एजुकेशन देना, उनको यह बोलना कि देख बेटा, या बेटी, जो भी है कि तुम्हारी उमर 18 साल के हो गई है अभी इसके फाइदे क्या-क्या है इसके नुक्सान क्या-क्या है पूरी साइट प्लस मैनस उनको बोलनी पड़ेंगे उनको बताना पड़ेंगा उनको यह बताना पड़ेंगा वो लड़की को, आपकी लड़की है तो कि क्या आप वो लड़की के उपर ट्रस कर सकते है हो सकता है कि आपका emotional attachment, physical attachment होने के बाद में वो आपको छोड़ेंगा नहीं, वो आपको भूलेंगा नहीं, भूला नहीं पाएंगा तो घर के बाहर चक्कर लगाते रहेंगा, आपको emotionally blackmail करता रहेंगा, क्या आप बच्चों के पर ट्रस्ट कर सकते हैं, कि वो वीडियो नहीं लेंगा, वो तो ये सब हमको बच्चों को सिखाना पड़ेंगा, बताना पड़ेंगा, इसके क्या-क्या impacts है, क्या-क्या हो सकता है, लोग बोलते हैं, हमको तो कैसा मालूमात पड़ेंगा, कि मैं सक्षम हूं की नहीं, कुछ लोग ऐसे हमारे पास में आदें, कि मैं potent हैं की नहीं मेरे को कि नहीं में पड़ेंगा, कि ओड़ेंगा, क्या-कश क्या-क-डर्फ करना है, ये उसको तो लड़के आपकि हमारे पास में, हमारे सेख एउन्प्र करने के लिए, एसक стать क्र Dawnna के या फिर बिदर कुछ तभी ऐसा है कि उसके लिए मजबूरियन, मतलब मजबूरियन उसको करना पड़ रहा है कि इसने कुछ allegation कर दिया, या फिर खुद को आत्मभिश्वास नहीं कि मैं कर सुखूंगा नहीं कर सुखूंगा, उसके उसमें मन में गलत करने के लिए सेक्स कर सकता है, वो एक बात होगे है, और दूसरी बात यह है कि emotionally opposite sex के साथ में involved हुए है, शादी के पहले, during education, during job और फिर शादी अभी होने को बाकी है, और आप sex में involved होगे, उसके साथ में sex कर रहे हैं, सबसे पहले महत्वा की यह बात है कि हर पेरेंट ने जानना जरूरी है, कि उनके बच्चों को कोई problem यह area में आ गया, तो सबसे पहले वो अपने parents के पास में जाएंगे, उनको इतनी सवलत होनी चाहिए, इतनी इतना friendly relationship होनी चाहिए parents के साथ में, कि वो कुछ भी हो गया तो पेरेंट्स ने अपने बच्चों को education देना, इसके बारे में इसके क्या नुकसान है, क्या problems है, उसके बारे में, क्योंकि आपको पता है कि AIDS है, मतलब HIV, इन्फेक्शन हो गया तो, या कोई sexually transmitted diseases हो गया तो, precaution नहीं लिया तो, मतलब कुछ भी संभव है, anything is possible, तो वो हम उनको सब मालूमात कर देते हैं, और फिर जो भी करना है, वो मर्जी करो भई, वो आपकी मर्जी है, फिर क्योंकि 18 साल के उपर तो हर एक की मर्जी है, हर एक का डिसेन अपना होता है कि करना की नहीं करना तो, parents ने सतर करेना ज़रूरी है, ऐसा नहीं हो सकता कि नहीं, वो भाजी नहीं कर रहा है, तो पिछड़ा हो माना आजाता है, आजकल girlfriend, wife friend नहीं है बोले तो ऐसा मतलब उसके तरफ देखेंगे कि गहरे है, ऐसा कैसा है, girlfriend कैसे नहीं है, मतलब इस तरह का उसको पिछड़ा हुआ विक्ति माने जाएगा, तो ये दुनिया में हम रह रहे है, दुनिय जी बात कर सके, बच्चों की नजर से दुनिया को देखना जूरी है, ना कि parents ने अपने नजर से, कि parents जो बात कर रहे है, वो 30 साल पहले की बात कर रहे, बच्चा भी 30 साल का हो चुका है, तो हमारे जमाने में ऐसा था, हमारे जमाने में वैसा, वो बात कुरूप है मत करो, अभी जवाना बदल गया है, यह सब देख लेते हैं आप, उसके प्लस मैनस साइट्स, प्रोज और कॉन्स, तो फिर निरने आपका होंगा, कि सेक्स करना कि नहीं करना, यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो जोरू, शेर करो, सबस्क्राइब करो, लाइक करो, हम अनलाइन कॉंसिलिंग करते हैं, हमारे हैं हॉस्पिटल है, जो हॉस्पिटल में हम मनोरुगन का इलाज करते हैं, मतरिसारों के साथ मी इलाज करते हैं, और लोगों को अच्छा कर कर लेते हैं हमारा मीशन जो है सब के लिए मानसीख स्वास्ति रुष्ण मुक्त भारिस में आपका भी हात लग जाएगा थैंक्स फॉर वाचिंग पाओ бы जाएगा थैंक만 झाल वाएगा थैंक्स फ्णिए रुष्ण done